नमस्ते प्रभु, चलिए आगे बढ़ते हैं। इस लेक्चर में हम लोग, अ, प्रीवियस लेक्चर में हाइपरबोलिक सीखे थे ना, इस लेक्चर में हम लोग Parabolic सीखते हैं। Parabolic का मतलब b square minus four a c is equal to zero होता है, कोई दिक्कत ही नहीं है, सिंपल, ये जीरो ही होता है, Parabolic तभी तो बोलते हैं। इसका स्टेप्स देखो, बहुत क्विकली समझ में आ जाएगा। स्टेप वन में form characteristic equation, auxiliary equation, जो क्या होता है, a lambda square minus, uh, b lambda plus c is equal to zero. ये तो करना ही है, कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई बात ही नहीं है। पहला स्टेप यही करना आपको, ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखने हैं, a lambda square minus b lambda plus c is equal to zero. Roots and real are equal, এটা কি? Roots are real and equal are है। सो इसका जो रूट्स निकलेगा ना वो रियल और इक्वल निकलेगा। क्यों? क्योंकि b square minus four a c इसका जो है डिस्क्रिमिनेंट वो तो जीरो है, और जब जीरो होता है तो रूट्स रियल और इक्वल निकलता है। तो मान लेते हैं ठीक है चलो वो लैम्डा है कुछ, ओके। तो dy by d x is equal to the lambda ही होगा ना, एक ही करना है। A lambda square plus b lambda plus c is equal to zero, अगर ऐसी बात है तब dy by d x plus lambda is equal to the zero लिख ही सकते हैं, क्योंकि आप dy by d x को आप लैम्डा माने हो, ठीक। अब देखो dy by d x is equal to lambda कर दिया, ये मान के चलना है आपको। अरे लैम्डा वन लैम्डा टू आता था ना, तो वही चीज है, एक बार इसके बराबर कर दिया है, ठीक। ये आपको समझ में आया नहीं आया, आपको कोई दिक्कत नहीं, छोड़ दो इसको, भूल जाओ, इसको ध्यान दो। dy by d x is equal to lambda, integrate करो। जब इसको इंटीग्रेट करोगे अगले स्टेप में तो dy is equal to x lambda, sorry lambda d x होगा, इंटीग्रेट मारेंगे तो यहां से फंक्शन निकलेगा phi of x comma y, वो सी वन, उसी को आप जाई मान लीजिए। Choose eta as a function of x and y such that Jacobian is not equal to zero. तो क्या करेंगे हम, Jacobian x comma y is equal to, uh, determinant of xi x, xi y, eta x, eta y, और ऐसा चुनना है ताकि ये जीरो ना हो। तो ईटा को हम लोग y मान के देखते हैं, तो जीटा नहीं आ रहा है, मतलब जीरो नहीं आ रहा, ठीक है ना। If Jacobian अगर जीरो आ जा रहा है तब ईटा को, ये चीज आप याद रखिए, जब जैकोबियन जीरो आता है ना, मान लीजिए किसी केस में जीरो आ जा रहा है, ईटा को, अ, y मानने से वो जीरो आ जा रहा है, तब नेक्स्ट केस आप याद रखिए कि आप x प्लस वाई लेके देखिए, इससे भी काम नहीं बन रहा तो x माइनस वाई काम लेके देखिए, इससे भी नहीं बन रहा तो आप x लेकर के देखिए, ठीक है। मोस्टली मैक्सिमम केसेस में आपको ये कम, अ, काम चल जाएगा, लेकिन हो सकता है कि इससे भी काम ना चले तो कुछ और फंक्शन मान लेना, ठीक। लेकिन एक्सपीरियंस बोलता है कि इसमें से काम चल जाएगा। अगला स्टेप में, स्टेप थ्री में, Cauchy independent variable x and y into xi and x. Cauchy नहीं है, चेंज है। Change independent variable x and y को हमको किसमें चेंज करना है, जाई और ईटा में चेंज करना है। तो u जो था x और y का फंक्शन, वो अब बन जाएगा जाई और ईटा का फंक्शन। तो u क्या है, u आप जानते हो, u is a function of xi and eta. अब यहाँ से आप ux निकाल लो, जानते हो आपको ये सब चीज मैंने बताया था, ये सब चीज आपको याद रखने हैं। हालाँकि ये डिराइव्ड है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप डिराइव कर भी सकते हो, लेकिन जरूरी नहीं है, आपका नंबर कटेगा नहीं अगर आप डिराइव नहीं करते हो। आप डायरेक्ट लिखो ना, प्रॉब्लम सॉल्व करना है। तो ux वो चीज़ याद रखना है। उसी तरह से u जो है वो xi और ईटा का फंक्शन है, तो हम uy को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, और जिससे हम uy को हम ये वाला चीज़ याद रख सकते हैं। तो ये सारे जो डब्बा में मैं बना दे रहा हूँ, ये सब मैंने आपको बताया, ये सब आप डायरेक्ट रिजल्ट्स प्लीज आप याद रखिए। <clears throat> You x x निकालने के लिए हमको you x चाहिए, तो उसी से डेरिवेशन करते करते नोट करो, नोट करो, नोट करो। फिर आप बोलोगे सर आप जल्दी जल्दी स्क्रॉल कर देते हो, करो नोट करो। ये ऑलरेडी कराया हुआ है, हम लोग किए हैं, है कि नहीं? पॉज करो और नोट करो। You x मिलेगा ये, इसका एक बार डेरिवेटिव ले लो एक्स के रेस्पेक्ट में, तो ऐसा कुछ हुआ, फिर ऐसा कुछ हुआ, और फाइनली आपको क्या याद रखना था, ये याद रखना। मैं इसे फिर से डब्बा कर देता हूँ, आपको ये सब याद रखना था। लो बताया था ना, याद रखना है इसको, ओके ठीक है। आपको U X X, U Y Y ये सब है, साथ में you x Y भी बोला था याद करने के लिए, ठीक है। तो पुट करना है ये सब, एक्चुअली यही सब आपको कैलकुलेट करना रहता है, U X, U Y, U X X, U Y Y, U X Y. ये निकालने के बाद आप क्या करोगे, dow two u by dow eta two is equal to some function ये आएगा, तो ये बन गया कैनोनिकल फॉर्म। बस सब्सटीट्यूट करना है और इसको आप लिख, लिख देना इस फॉर्मेट में, या तो आप dow two u by dow eta two करो या फिर dow two u by dow xi two करो, तो दोनों के टर्म्स में लिख सकते हो। अगर dow two u by dow eta two करते हो तब जाई मिलेगा कोई फंक्शन ऑफ एक्स वाई और एच को आप कुछ भी लिखो। अगर dow two u by dow xi two करते हो तब एच निकलेगा आपका एक्स और वाई का कुछ फंक्शंस और जाई को आप कुछ और लिख सकते हो। Is the canonical form. चलो इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल में बोला है कि reduce the following linear partial differential equation into the canonical form. तो ये रहा आपका partial differential equation x square u x x plus two x y u x y plus y square u y y is equal to zero. तो reduce the following linear partial differential equation. ये रहा आपका लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन, इसको आपको कैनोनिकल फॉर्म में कन्वर्ट करना है।
ठीक है, तो इसको तो देखो b square minus four a c is equal to zero, simple सी बात है कि पहले आप चेक करोगे, यहाँ के हालांकि आपको पता है Parabolic है, लेकिन अगर नहीं है तो पहले पता करोगे कि ये हाइपरबोलिक है, Parabolic है, एलिप्टिक है। तो हमको तो करके देखे तो Parabolic मिला, Parabolic मिला तो उसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन तो जानते हैं हम, a lambda square minus b lambda plus c होता है, इज इक्वल टू जीरो। इसको सॉल्व करोगे तो आपको रूट्स रियल और इक्वल मिलेगा, तो लैम्डा क्या मिल गया, वाई बाय एक्स मिल गया। Okay, d y by d x is equal to ये करना है। अब इसको नॉर्मल आप वेरिएबल सेपरेबल करके इंटीग्रेट करोगे तो एक फंक्शन मिलेगा, और मैंने आपको जैसे बताया कि कांस्टेंट को आपको राइट हैंड साइड में रखना है, कुछ भी फंक्शन आप लेफ्ट हैंड साइड में रख लो तो ये फंक्शन आपका y by x है। ठीक है, तो जो फंक्शन है उसी को आप बोलोगे क्या, जाई बोलोगे, xi equals to y by x. Very good. अब इसी से क्या निकालना है, जाई निकल गया ना, तो जाई से आप जाई एक्स निकालो, जाई एक्स एक्स निकाल लो, ये एक्स टू नहीं है, <clears throat> ये एक्स एक्स निकालो, जाई वाई निकालो, जाई वाई वाई निकालो और जाई एक्स वाई निकालो। क्यों? क्योंकि आपको वही चीज चाहिए, you x वो सब चीज चाहिए कैलकुलेट करने के लिए। और मान लेते हैं ये लेट, ये क्या बोला लेट, ये आपने निकाला नहीं है, आपने माना है। ये करके आप देख रहे हो तो आपको आ जा रहा है कुछ जिससे आपका जैकोबियन जीरो नहीं हो रहा है ना, तो चलो वैलिड है। <clears throat> आ रहा है समझ में? आ जाना चाहिए, सिंपल है, इसमें और कुछ नया चीज नहीं है जो हमें नया चीज एक्सप्लेन करेंगे। तो जीटा जैसे ईटा है आपका y, तो यहां से ईटा x निकाल सकते हैं, ईटा y निकाल सकते हैं, ईटा एक्स एक्स निकाल सकते हैं, ईटा वाई वाई निकाल सकते हैं। सारे के सारे वैल्यूज आप निकाल लो। अब अगला स्टेप में आपको इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो आपका x और y है उसको कन्वर्ट करना है जाई और ईटा में, और वहां से आपको निकाल लेना है u x x, u y y, u x y. सबका फॉर्मूला मैंने आपको बताया कि ये सब चीज याद रखने हैं आपको। तो आप क्या करोगे, u x x is equal to ये है कि नहीं, ये फॉर्मूला है ना, तो जहां से आपको पता क्या चलेगा you x x मिलेगा ये फॉर्मूला। मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, कोई फॉर्मूला फॉर्मूला नहीं लिखा, मैंने बता दिया तो याद करना है। सब्सटीट्यूट करोगे तो you x x की वैल्यू आएगी ये एक्सप्रेशन करके, यू वाई वाई का एक्सप्रेशन आएगा ये, you x Y का एक्सप्रेशन आएगा ये। चेक कर लेना, वीडियो पॉज करो और इसको चेक कर लेना कि ये वाला एक्सप्रेशन आपका आ रहा है कि नहीं आ रहा। ये करने के बाद जो आपका पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस का मेन इक्वेशन था क्वेश्चन, उसी में ये सारे वैल्यूज को पुट करेंगे। पुट करने के लिए बाद आपको जो फाइनल रिजल्ट है वो ये है। ये जब डालोगे तो ये सब जीरो आ जा रहा है, यू ईटा ईटा जीरो और y for not y is equal to zero. बस ये था, ये था आपका Parabolic के लिए। मतलब लास्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस किए थे हाइपरबोलिक पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस, इसमें हम लोग डिस्कस किए Parabolic partial differential equations. Process सब में सेम है। अगला लेक्चर में हम लोग फाइनली कंप्लीट करेंगे एलिप्टिकल पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशंस। मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।